जय हिंद। दोस्तों, नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आज इस वीडियो में बात करेंगे, अब भी फेस्टिवल सीजन आने वाला है तो हमारे बिजनेसमैन को स्टॉक की ज़रूरत होती है। तो ईजिली आप OD limit आप कहाँ से ले सकते हैं, बेस्ट ओडी का ऑप्शन कहाँ है जो आपको इंस्टेंट मिल जाए और विदाउट एनी collateral, विदाउट किसी बैंक के जाने के झंझट से दूर। तो इस वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा और मैं आपको दिखाऊंगा कि इंस्टेंट overdraft आप घर बैठे बैठे आप कैसे ले सकते हैं। ईजिली ऑनलाइन आपको लगेगा, आपको दो मिनट के अंदर overdraft limit आपको डिसबर्स हो जाएगा और इंस्टेंट खाता खोल करके आप ओडी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं हमारे चैनल बैंकिंग फाइनेंस रिलेटेड सारा अपडेट्स लेके आता रहता हूँ। तो हमारे चैनल पे आपको लेटेस्ट बैंकिंग अपडेट्स आपको मिलता रहेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं insta OD instant overdraft ICICI bank के अंदर में आप इंस्टेंट overdraft आप ले सकते हैं, जो कि विदाउट पेपर आप, आपको मिल जाता है इंस्टेंट। अगर आपका एग्जिस्टिंग business चल रहा है और कहीं दूसरी जगह currentaccountant है तो आप भी ले सकते हैं। अगर आपका icici bank में currentaccountant चल रहा है तो आप वहाँ से भी आप ले सकते हैं। तो बहुत इंस्टेंट प्रोसेस है और इसके अंदर में क्या होता है, कोई डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं होती है। ये सारा ऑनलाइन डिजिटल प्रोसेस है। आपको मैं एक एक करके प्रोसेस बताऊंगा, वो प्रोसेस फॉलो करके आप इंस्टेंट overdraft ले सकते हैं। सबसे पहले मैं बताऊं कि इसको लेने के लिए क्या क्या चाहिए। एक तो सबसे पहले आपकी सिविल स्कोर अच्छी होनी चाहिए, 750 प्लस सिविल स्कोर होनी चाहिए। 750 प्लस सिविल स्कोर है और किसी और बैंक में आपका अकाउंट चल रहा है तो ईजिली आपको icici bank के पोर्टल पे जाना है। पोर्टल पे जाने के बाद आपको वहाँ पे बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना है। या दूसरी बात यह है कि आज के डेट में बैंक एग्रीगेटर है, आप वहाँ जाएंगे तो जिस बैंक में, अगर आप hdf बैंक में या एसबीआई में किसी बैंक में अकाउंट चल रहा है, वहाँ का आप नेट बैंकिंग आप लॉगिन कर देंगे। लॉगिन करने के बाद ऑटोमेटिक आपका बैंक स्टेटमेंट फैच कर लेता है। फैच करने के बाद आपका, आपका इंस्टेंट आपको बैंक बता देगा कि आपको इतने की हम overdraft limit दे रहे हैं। सेम टाइम में आपको क्या करना है कि वहाँ पे जाके आपको प्रोसेस फॉलो करना है। आपका अगर अकाउंट icici bank में नहीं है तो अकाउंट का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, अकाउंट खुल के आपका अकाउंट प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो एक से दो दिन के अंदर में आपका सारा आपका अकाउंट खुल के OD limit सेट हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपका icici bank में ऑलरेडी अकाउंट चल रहा है तो आपने कुछ नहीं करना है, आपका icici bank में नेट बैंकिंग लॉगिन करना है, ऑफर जोन में जाना है। ऑफर जोन में जाएंगे तो वहाँ देखेंगे कि आपका इंस्टेंट overdraft का ऑफर होगा, वहाँ पे आप क्लिक करके ओटीपी बेस पे आप उसको सैंक्शन कर सकते हैं। सैंक्शन करके इंस्टेंट आपके अकाउंट में लिमिट आ जाता है। तो चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ बैंक के वेबसाइट पे और क्या प्रोसेस होता है वो आप देखिएगा। सबसे पहले देखिए तो आपको गूगल पे जाके आप इंस्टा ओडी आप डाल देंगे, आपके पास आ, आ जाएगा सारा कुछ। इंस्टा ओडी डालने के बाद आप देखेंगे तो एक वेबसाइट ओपन होगी। वेबसाइट ओपन होने के बाद देखेंगे insta OD welcome to insta OD आ जाता है, जिसमें देखिए पेपरलेस प्रोसेस है, इसमें कोई पेपर की जरूरत नहीं पड़ती, ऑटोमेटिक आपका फैच करता है डिटेल्स। उसके बाद देखिए ऑनलाइन अप्रूवल्स है, इसको कुछ ही क्लिक्स में जैसे आप इस फॉलो करेंगे, अभी मैं एक एक प्रोसेस आपको फॉलो करके बताऊंगा।
उसके बाद देखिए कोई collateral नहीं है। आज की डेट में आप ओडी लेने जाए तो एफडी मांगा जाता है, प्रॉपर्टी मांगा जाता है, कुछ ना कुछ सिक्योरिटी मांगा जाता है। तो इस सिचुएशन में आप विदाउट किसी लिमिट आप लेते हैं तो विदाउट एनी collateral का आपको मिल जाता है। OD limit में सबसे बेनिफिट क्या है कि अगर किसी भाई बंधु को नहीं पता तो मैं बता दूं, OD limit जैसे कि आपने लोन लिया, एक लाख का लोन लिया आपने, तो आपकी तीन हज़ार की ईएमआई बन गई। आप एक लाख यूज़ किए ना किए, आपको एवरी मंथ आपको तीन हज़ार रुपये का ईएमआई पे करना है। OD limit में क्या होता है कि अगर आपने एक लाख का लिया और एक लाख एक दिन के लिए ही आपने यूज़ किया तो एक दिन का आपको ब्याज देने की ज़रूरत है। अगर आपने नहीं यूज़ किया तो आपके अकाउंट में पड़ा हुआ है तो आपको ब्याज देने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये ओडी का फ़ायदा होता है। इसके अंदर क्या ओडी में एक और सबसे ब्यूटी क्या है कि अगर आपने सेम डे में यूज़ करके और सेम डे में अगर पैसा आप डाल दे रहे हैं तो आपको कोई भी ब्याज नहीं लगता है। ये भी सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि आप व्यापारी हैं, आपको लगता है कि आप पेमेंट कर रहे हैं और, और रात में बारह बजे से पहले पहले आपकी पेमेंट आ जाएगी तो फिर उस पैसे पे आपको कोई भी इंटरेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये भी आपका बेस्ट प्रोसेस है, इंस्टा ओडी में आप जा सकते हैं इसके लिए। इसके बाद देखें तो ये आपका जो अमाउंट है इंस्टेंटली आ जाता है आपके अकाउंट में और इकोनॉमी बहुत सस्ता है। अगर आप देखें तो आपको एक लाख पे icici bank का फोर्टी टू फोर्टी थ्री रुपीज़ लगता है, वो भी डिपेंड करता है आपके सिविल और फाइनेंस के ऊपर, लेकिन सिक्सटीन प्लस परसेंट से ऊपर का ब्याज इस पर नहीं है, तो वो आप देख सकते हैं। और देखिए इसमें अप टू पचास लाख तक का आप OD limit ले सकते हैं विदाउट एनी collateral. ये बहुत बेस्ट है विदाउट एनी collateral. अगर कोई बैंक आपको पचास लाख का लिमिट दे रहा है तो ये आपके लिए बहुत बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। अगर आप बिजनेसमैन है, फेस्टिवल सीजन दिवाली आने वाली है, अगर आपको स्टॉक भरना है तो स्टॉक भर सकते हैं आप लेकर के। जैसे आप दिवाली फेस्टिवल ख़त्म होगा आप उस पेमेंट को आप डाल करके जितने दिन के लिए यूज़ किए उतने दिन का आपको इंटरेस्ट देना है। ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। अगर आप लोन लेते हैं तो फिर आप तीन साल, चार साल, पाँच साल के लिए आप फंस जाते हैं, आप पैसा आता है आप पे नहीं कर पाते हैं। अगर पे, पेमेंट करने जा रहे हैं तो आपको फोर क्लोजर चार्ज लगता है, चार चार पाँच पाँच परसेंट का फोर क्लोजर चार्ज है आज की डेट में। तो आप OD limit में आप इंस्टेंट उसको रोटेट करके अपना business में आप सारा फाइनेंशियल नीड आप पूरा कर सकते हैं। और इससे बड़ी बात क्या है कि अगर मान लीजिए आपका फेस्टिवल सीजन है और आपका फेस्टिवल में स्टॉक आ गया या सारा फेस्टिवल ख़त्म हो गया, तो इसको आप इंस्टेंट आप क्लोज कर सकते हैं। आपको ऑनलाइन का भी ऑप्शन है, साथ में आप किसी भी ब्रांच में विजिट करके आप एक अपने लेटर हेड पे रिक्वेस्ट दे दीजिए कि मुझे ये OD limit ख़त्म करना है, आज के डेट में मैंने कोई पैसा यूज नहीं किया हुआ है, तो इंस्टेंट आपका ओडी क्लोज हो जाता है, कोई प्री पेनाल्टी नहीं है। तो ये बेस्ट प्रोडक्ट है आजकल। अगर आप बिजनेसमैन है, पैसे की नीड है, तो ये आप कर सकते हैं आज की डेट में। नहीं तो आप आज की डेट में देखते हैं मार्केट में कि ज़्यादा आप स्टॉक लेते हैं तो आपको वहाँ पर डिस्काउंट भी मिल जाता है, तो आप ज़्यादा स्टॉक ले सकते हैं, यहाँ पे ओडी का पैसा आप यूज़ कर सकते हैं, ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। इसमें आप प्रोसेस में देखें तो यहाँ पे लिखा है do you have an ICICI bank account. अगर आप icici bank के अकाउंट होल्डर है तो आप यस करेंगे, नहीं है तो आप यहाँ पे नो करेंगे। देखिए नो जैसे हम करेंगे प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालना है, उसके बाद कंस्टिट्यूशन डालना है। कंस्टिट्यूशन मतलब कि आप इंडिविजुअल में आपका currentaccountant है, सोल प्रोप्राइटरशिप में है, प्राइवेट लिमिटेड में है, पब्लिक लिमिटेड में, एलएलपी में है। ये सारा प्रोसेस आप जैसे ही पूरा करेंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको ईजिली आप देखेंगे कि ज़्यादा कुछ नहीं है, आपसे डॉक्यूमेंटेशन के नाम पे कुछ भी नहीं मांगा जाएगा। आप अगर उस बैंक का आप नेट बैंकिंग यूज़ करते हैं, केवल आपका नेट बैंकिंग का आईडी पासवर्ड डालना है और आगे आपको बढ़ जाना है। जैसे कि आप देखिए, जैसे कि मैं यहाँ डालता हूँ और मैं ईमेल आईडी आप अपना जैसे ही डालूँगा, अगर मेरा सोल प्रोपाइटरशिप है, जैसे मैं नेक्स्ट नेक्स्ट करते हैं यहाँ पे, देखिए जैसे कि नेक्स्ट किया, आप देखिए यहाँ पे आ गया पहले से ही इसमें मैंने अपनी कंपनी का एक लिमिट ले रखा हुआ है, तो उसके लिए देखिए सारा कुछ आ गया, पैन नंबर आ गया, business PAN number, captcha code. जैसे मैं कैप्चा कोड ये सारा डिटेल्स अगर मैं फिल करूंगा तो आगे नेक्स्ट प्रोसेस चला जाता है। नेक्स्ट प्रोसेस में जाने के बाद आप फॉलो करिएगा। दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ क्या है इसके अंदर में, फोरक्लोजर चार्ज आपको नील हो जाता है, जब यूज करते हैं तब आपको चार्ज देना पड़ता है। इसके अलावा क्या है, इंटरेस्ट डेली बेसिस पे कैलकुलेट होता है। अगर मान लीजिए कि आप नहीं यूज़ कर रहे हैं तो आपको इंटरेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें दूसरी बात क्या है कि आपको जो स्टेटमेंट में जो मैप है, जो लिमिट कैसे डिसाइड होता है, वो भी मैं आपको बता दूं कि आप सोचेंगे कि आपका मेरा currentaccountant में पचास लाख का लिमिट मिल जाए, लिमिट पचास लाख का नहीं मिलेगा। ये आपका जो एग्जिस्टिंग बैंक है जिसमें जितना आप मैप यूज़ कर रहे हैं वो मैप के बेसिस पे ही आपको लिमिट डिसाइड करता है बैंक। ये भी सारा कुछ ऑनलाइन सिस्टम इंटीग्रेटेड है, कोई इसमें क्रेडिट अप्रूवल नहीं, कोई अप्रूवल की जरूरत नहीं है। जैसे ही आप प्रोसेस करेंगे इंस्टेंट आपके पास आ जाएगा पॉपअप कि आपको हमने इतने का लिमिट आपने सैंक्शन हो गया है, फिर आगे प्रोसेस कर सकते हैं। दोस्तों अगर फिर भी कोई कंसर्न हो अगर प्रोसेस करने में तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you very much.